नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के बदायूं जिले की बाबा कॉलोनी में मंगलवार की शाम हुई वारदात ने पूरे सूबे को ही नहीं देश को हिला करके रख दिया है। दो मासूमों की जान निर्ममतापूर्वक ले ली गई। एक का तो पुलिस ने तत्काल हिसाब बराबर कर दिया, एनकाउंटर में साजिद को ढेर कर दिया और दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर कर दिया। जावेद से पुलिस पूछताछ कर रही है, लेकिन गुत्थी सुलझने के बजाय उलझती जा रही है कि आखिरकार साजिद ने ऐसा क्यों किया। जिस परिवार से थे इतने अच्छे ताल्लुकात, रोज का आना जाना था, इसके बावजूद उसने मासूमों को छत पर ले जाकर के ऐसा कांड किया कि अब कोई किसी पर जल्दी विश्वास नहीं कर पाएगा। बदायूं के SSP Alok Priyadarshi ने जावेद की गिरफ्तारी के बाद पत्रकारों से बातचीत की और उनका कहना है कि इस मामले में अभी और जांच की जरूरत है। आज जावेद को 12 बजे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेश किया जाएगा और फिर उससे और जानकारी ली जाएगी। वारदात के वक्त जावेद का कहना है कि वो बाहर खड़ा था। विनोद सिंह के घर में साजिद अकेले गया था। जावेद के मुताबिक उसने मार्केट से एक छुरी खरीदी और उसी दिन दोपहर में खरीदा। कहा कि अब मीट की दुकान खोलूंगा, लेकिन उसके मन में चल कुछ और रहा था। जावेद बता रहा है कि उसे अंदाजा नहीं था कि साजिद क्या करने वाला है, लिहाजा वो उसके साथ गया था, घर के बाहर ही रह गया था। बाद में जब उसने देखा कि वो ऊपर से ऐसे लौट रहा है बदमाशी की स्थिति में, तो डर के मारे वहां से भाग गया। लेकिन अभी तक जावेद ये नहीं बता पाया है कि आखिरकार साजिद ने ऐसा क्यों किया, क्यों पत्नी की डिलीवरी की बात कह करके, प्रेगनेंसी की का हवाला दे करके पांच हजार रुपये उधार मांगे और क्यों ऐसा किया, ये अभी भी गुत्थी उलझी हुई है। लिहाजा बदायूं के SSP Alok Priyadarshi का कहना है कि जावेद का Narco Test करा सकते हैं ताकि गुत्थी सुलझे। अभी जांच में आए सभी तथ्यों को देख रहे हैं। कई तथ्य पीड़ित परिवार और जावेद के परिवार से पूछताछ के बाद सामने आए हैं, जिनको लेकर के पुलिस आगे बढ़ रही है। जावेद ने यह भी खुलासा किया है कि वारदात के बाद दिल्ली में वो अपने ससुराल गया था। इसके बाद वहां से बरेली पहुंच गया। बरेली के सेटेलाइट थाने में जाकर उसने सरेंडर कर दिया। इसकी जानकारी मिलने के बाद बदायूं पुलिस ने घटना की पुष्टि की, फिर जावेद को गिरफ्तार कर बदायूं लेकर के आई। इससे पहले जावेद ने एक वीडियो वायरल किया था, जिसकी पुलिस अभी जांच कर रही है। कहने का मतलब ये कि अभी भी मासूमों की जान लेने की कहानी की गुत्थी उलझी हुई है। पुलिस कुछ समझ नहीं पा रही है। एकमात्र जावेद ही है जो कुछ बता सकता है, क्योंकि साजिद कुछ कह के और निकला था, किया कुछ और। ये बात जरूर सामने आ रही है कि वो सनकी टाइप का था, बात बात में गुस्सा करता था और तंत्र मंत्र के चक्कर में भी था, वहां जाया करता था। ये जावेद ने ही खुलासा किया है, लेकिन पुलिस को इस पे यकीन नहीं हो रहा है। वो तस्दीक करना चाहती है कि सच क्या है। इस पे हमारी नजर रहेगी, जैसे ही अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.